लेटेस्ट अपडेट्स के लिए दबाना न भूले बैल आइकन और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल तो अब मैं गुजारिश करूँगा जिएंता डैवी के एक्जेकुटिव एडिटर प्रदी डवास जी अनुल जैन जी की वो रतनलाल कटारिया जी को स्टेज पर लेकर आएं तो अगले सत्र का हम आगाज करने जा रहे हैं जोरदा तालिया हो जाए हम बाला से सांसत रतनलाल कटारिया जी के लिए जो अब आपके ही चुनिंदा सवालों का वो जवाब देंगे वास अब लगातार फ्लाश हो रहा है जिस पर आप हमें वास अब कर सकते हैं अपने सवाल अगले एक घंटे तक रतनलाल कटारिया आपके सम्मुक होंगे और अब मैं चाहूँगा कि प्रदी डवाजी और अनिल जैन जी प्रतनलाल कटारिया जी को बुके दे कर उनका स्वागत करें यह वो पल है जब तमाम जो लोग है और उनसे जुड़े जो सवाल है अपने सांसत से हालकि राजनीती की एक नई दिशा देने की कोशिश एक नया बदलाव इस कारिकरम के आगाज में ही रखा गया कि सांसत से किन-किन सवालों के जवाब होने चाहिए और अब मैं गुजारिश करना चाहूंगा प्रदीब डबाज जी जनता डिवी के एक्जुकेटिव एडिटर कि वो अपने सवालों की फेहरिस्त यहां रखें और सांसत सहब से उनका जवाब ले अब मैं मंच का समचाल आपको सौपता हूँ और सागेत बहुत-बहुत स्वागत है रतनलाल काटारिया जी आपका काटारिया जी आपसे बातशीत का सिल्सला बढ़ाए उससे पहले एक जानकारी में काटारिया जी के बारे में देना चाहूंगा कि 2014 के लोगसावा चुनाओं में जितने वोट बी पर पहुचे दे लोगसावा में अपने कामकाज का पास साल के कामकाज का लेखा जो का आप शुरू में रख दे उसके बाद बाचीत का सिल्सला और सवालों का सिल्सला आगे बढ़ाते है कि मैं अम्बाला की स्वाभिवानी कि जनता के प्यार से समर्थन से अशीरवास से हिंदुस्तान की पार्लिमेंट में आया और लोकसभा के अंदर पांच वर्स में सिरफ एक दिन मैं लोकसभा में नहीं गया तो आप यह कह सकते हैं कि 100% हाजरी मेरी लोकसभा के अंदर रही है कि और लोकसभा में 118 बार कि मैं बोला हूं और समाज के अंदर कि इतने भी इंट्रनेशनल नेशनल स्टेट लेवल लोकल लेवल के जो मुद्दे रहते हैं उन सब के ओपर मैंने हिंदुस्तान की लोकसभा में अवाज उठाई है और उसमें अगर हम थोड़ा देखें हर्याने का तो हाजरी में नेशनल एवरेज 80 प्रतिसत है और स्टेट की जो एवरेज है वो 85 परसेंट है और मैं लगबग 100 परसेंट हाजरी के साथ हिंदुस्तान की लोकसभा में हूं डिबेट में भाग लेने की नेशनल एवरेज 65 परसेंट है और स्टेट लेवल की जो है वो 59 परसेंट है जबकि मैंने 118 में भाग लिया है इसी तरह से क्वेस्चन्स इन वर्सों में मैंने लोकसभा के अंदर 331 क्वेस्चन उठाए और नेशनल एवरेज जो है वो 280 है और स्टेट लेवल की जो एवरेज है वो 218 क्वेस्चन्स की है और इस द्रिष्टी से कि मैं जब पिछली बार एंपी था तो सर्धे एटल जी ने मुझे कि तब भी संयुक्त राष संग में कि संयुक्त राष संग के 55 अधिवेशन में जाने का सवभाग्य प्राप कराया और उस समय में मिलेनियम ड्वेल्मेंट गोल्स को इस सारे संसार की युएन नों ने अपनाया था तो सोल्वी लोग सभा में भी आदर्निया प्रधान मंत्री निरेंदर मोधी जी ने मुझे संयुक्त राष संग में भारत का प्रतिन दीतव करने के लिए भेजा और इस वर्स भी जो कि जो एस डीजी गोल को कि 2015 में अपनाया गया मैंने संयुक्त राष सभा में जाकर भारत का प्रतिन दीतव किया कि और इसी तरह से कि जम मैं अपने लोग सभा के कि विकास की बात करता हूं तो सांसद बनते ही 3136 क्रोड रुपया फोर लेनिंग के लिए जो मेरे लोग सभा को जोड़ता है वो अंबाला से कैथल और अंबाला से सहा सहा से शहाबाद पंचकुला से यमना नगर तो खंगेसरा से जो है हमारा नरहांगड तो इस प्रकार से जो फोर लेन्स और सिक्स लेन का जो जाल इन चार साल के अंदर बिछाया गया अंबाला में केंदर सरकार ने कैंसर होस्पिटल दिया उडान योजना के अंतरगत हवाई अड़ा दिया कि और मैं यह बात आप से शेयर करना चाहूंगा कि जहां पर गुरु गोबिन सिंग जी की माता थी जिस गौं से लखनौर साथ से वहाँ पर कि साथ साल पहले एक VLDA कोलीज की अधार सीला रखी गई थी बना नहीं लेकिन अब आदनिया मनोहर लाल जी के नेत्रितम में उसका भी हमने काम चलवाया और भारत की संस्कृती से समंदित आदी बद्री कि वहां से जो मा सरस्वती का उद्गम हुआ है वो भी पहली बार हमारी सरकार के कारियकाल में हुआ है और लोक सभा में काडारिया साहब तमाम उपलब्दिया सोफी सदी हाजरी लोक सभा में उसके बावजूद गुमसुद्गी के पोस्टर लग गए आपके आप एंपी बनने के बाद लोगों के बीच पोचे नहीं अपने संसदिय छेत्र में नहीं पो कुछ कहा भी इसको लेकर आप आप जो कारिय करताओं उसे मुलाकात नहीं करते हैं लोगों से नहीं मिलते हैं काम नहीं होते शिकायते यह रहती है लोगों की कि इससे बड़ा जूट का पुलंदा कोई हो नहीं सकता और जिस आदमी ने ये बात की थी पोश्टर की चार साल पहले वो अभी मुझे जो जानकारी मिली है छे महिने की जेड़ काट के आया है और अंसोचल एलिमेंट है और उसको लगता था कि एक मेंबर पार्लिमेंट के कलाफ कुछ बोलने से तुझे मेडिया के अंदर कुछ थोड़ी सी प्रामिनेस मिल जाएगी और इस चक्र में आके उसने ये गिरिनित कृत्या किया था और अभी वो छे मिने की हवालात काट के आया है गल आपका बयान था कि ल है मुख्यमंत्री से पूछा गया तो उनोंने का कि वह चाते हैं कि अपने समय पर हो तुन लगता है कि टिकट में कोई संदे है आपकी इसवर कि अग्य दुखिए ऐसा है कि है पूर्टिकल क्वेस्चन है मैंने पहले भी कहा है कि टिकट जो होता है वो पार्टी की अमानत ह होता है पार्टी जब चाहे किसी भी कार्यकर्ता को टिकट दे सकती है लेकिन मैं पिछले 40 साल से लगातार चुनाव लड़ रहा हूं और उसमें जीत भी हुई है हार भी हुई है लेकिन जो मैंने लोकसभा के अंदर जो परफॉर्मेंस दी है अपनी लोकसभा के एरिये के अंदर भी जो मैंने परफॉर्मेंस दी है तो उसको मद्य नजर रखते हुए मुझे ये लगता है कि एक कार्यकर्ता जो पचास साल का अनुभव रखे हुए है और मैं एक दलित परिवार से आता हूँ और पिछले साथ आठ दसकों से उन्नी सो ब्याली से मेरा परिवार लगातार राष्टिय स्विम सेवक संग के माध्यम से जन संग के माध्यम से जनता पार्टी के माध्यम से भारतिया जनता पार्टी के माध्यम से लगातार संग्ठन के लिए काम कर रहा है तो इस बारे में जो भी निरने करना होगा वो सं चुनाव लड़ चुका हम करेक्टिविटी की बात आपने की फोर लेंड बनवाया निश्ची तोर पे किसी भी इलाके के विकास के लिए कनेक्टिविटी जरूरी है लेकिन एक सवाल ये है कि आपने दो हजार चोदा में भी एक चुनावी मुद्दा रखा था यमना नगर नाराइण का चंडिगड के लिए नई रेल लाइन बिचाए जाने की बात आपने की दी तो हजार नो दसके बजट में इसकी घोशना भी थी लेकिन अभी तक इसका ना तो सर्वे हुआ है ना जमीन का दिग्रेंड हुआ है कि यह पिछले वर्स का बजट था उस बजट के अंदर इस रेल्वे लाइन के लिए 25 क्रोड रुपे का प्रावधान किया गया था मैं तो एक सधारन परिवार से आता हूं बड़े-बड़े राजनितिक घरानों से अंबाला लोग सब का का प्रतिनी तब कर चुके लोग 10-10 साल तक केंदर में मंत्री थे एक रुपया भी भारत के बजट से इस रेल्वे लैंड के लिए नहीं किरा सके कम से कम मैंने शुरुआत तो कराई 25 क्रोड रुपया इसके लिए रखा गया और अब जो है कि इस परियोजना को लेकर केंदर और राज् सितिया योग चाहता है कि जो जमीन अक्वायर होगी उसका सारा खर्चा राज्या सरकार दे राज्या सरकार का यह तरक है कि हमारे पास थोड़े संसादन है वो थोड़े हैं और हजारों क्रोड रुपया हम एक प्रोजेक्ट के लिए नहीं दे सकते तो वह बात्ची चल रह आती है उससे अगले दिन ही जो है इस रेल परियोजना का कारिया सुरू हो जाएगा रेल परियोजना हर हालत के अंदर बनेगी एक आपके लोकसभा छेत्र के लोग यह जानना चाहते हैं कि यह बताएं कि पिछले चार साल साड़े-चार साल के दोरान या पांसाल अपूरे होने वाले है इस दुरान कोई बड़ा उद्योग कोई बड़ी फैक्ट्री आपकी प्रयासों से पहुंची लोकसभा चेत्र में आपके जिसे नोक्रियों का सिर्जन या रोजगार का सिर्जन वहां हुआ हो कितने लोगों को रोजगार उपलब्द हो पाया आपके प्रिया सबसे बड़ा जो हर्बल पार्क है वो मेरी लोकसवा के मोरनिक शेतर के अंतरकत जो है वो बनने जा रहा है अमबाला केंट का जो रेल्वे स्टेशन है आधनिया परधान मंत्री जी जब पैरिस गए थे तो पैरिस की सरकार के साथ और भारत सरकार के साथ उस रेल्वे और भारत की टीम भी थी और उसमें इन्वेस्टर्स को भी बुलाया गया था दो दिन का समिनार लगा था कि किस तरह से इस प्रोजेक्ट को सुरू करना है तो उसको देखते हुए मैं आपको ये बड़े विश्वास के साथ कहना चाहता हूं कि हमने रुजगार परदान कराने की दिरिष्टी से अभी जो भारत सरकार के ट्रांसपोर्ट मुनिष्टी ने जो फैसला लिया है कि सारे देश के अंदर दस ऐसे के अंदर बनेंगे जिनको ट्रांसपोर्ट हब बनाया जाएगा उसमें मेरी लोकसभा अंबाला का भी एक नाम है और उसमें एक जीला और शा और वैसे भी मैंने अगामी योजनाओं के अंतरकत भी मैंने आदरनिया पर्धान मंत्री जी को एक पत्तर लिखा है और उनका मुझे जबाब भी आया है मैंने पर्धान मंत्री जी से ये गुमार की है कि wildly के बाइश पarse अड़ा है उस पे पैर रखने की जगह होगी ना दिल्ली के रेल्वे स्टेशन के ओपर पैर रखने की जगह होगी ना दिल्ली के बस अड़े पर पैर रखने की जगह होगी वैसे भी परदूशन जो है वो दिल्ली को मार रहा है ऐसी परस्तितियों में NCR से बाहर जाकर 200 किलो से अमबाला यमनानगर से अमबाला जगादरी से अमबाला अगर हम इस सारे क्षेक्तर को एक इंडस्ट्रियल हव के रूम में ड्वेल्प करते हैं तो दो हजार साथ तक हम दो धाइक रोड लोगों का उस रीजन में समावेश कर सकेंगे और यह जो पांचे राज्य हमारे पा है इन सब के लिए जी एश्टी लागू होने के बाद अमबाला एक ऐसी डेस्टिनेशन है अगर हम वहां पर जो है इस परकार का कोई हब खड़ा करते हैं तो वो बहुत ही लाबदायक हमारे देश के लिए रहेगा उस दिशा में आदरनिया मनोहरलाज जी ने भी थोड़े प्रियतन सुरू किये हैं कि मेरा यह कहना था कि जो फ्रूट है जो ही माचल से आता है वो दिल्ली पहुंचते पहुंचते उसमें 30-40% जो है वो तो जो है वो गड़ जाता है सड़ जाता है ऐसी स्तिति के अंदर हमारा जो पंचकुला है जिसको गेटवे और भारियाना कहा जाता है अगर हम यहां पर कोई कोल्ड स्टोरेज की चैन इस परकार की डिवेल्प कर लेते हैं तो जो उतपादन करता है उनको उनके उतपाद का पूरा मुल्य भी मिल सकेगा और हम अपनी सबजीयों को अपने फ्रूट को लंबे समय तक जो है तै कर पाएंगे इस परकार कि हमारी योजना चल रही है कटारिया शाब जो होने हो सकता है वह बता रहें जो होना चाहिए था उसको लेकर भी लोग जानना चाहिए अंबाला में रेल्वे का बाटलिंग प्लांट लगना था उसका क्या रहा वह एक बार जरूर जरूर दर्शकों को और अपने इलाके क स्टेशन का हो रहा है जिसके ओपर हजारों क्रोन रुपया जो है फ्रांस के साथ वर्ल्ड क्लास स्टेशन बनाना दाम वाला रेल्वे स्टेशन को बन गया है हाँ बन उसकी सुरुआत हो चुकी है लेकिन वहां का जो दस पीसदी से ज्यादा काम नहीं हुआ है उस पर मैं तो उन योजनाओं को लाया हूँ अपनी लोग सबा में उनके लिए धन उपलब्द कराया है कि जो योजनाएं वहां की जो पहले संसत थी कुमारी सहल जा और हुड़ा का जो आपस के अंदर जो विरोध चलता था उसके परिनाम सबरूप जो मेरी लोग सबा का बेड़ सरकार के मंत्री जो है वो आपको बोलते हैं आप भी लगातार बयान देते रहें राजनितिक तोर पे यह कितना स्वस्त है एक पार्टी के लिए कि भीतर ही पार्टी के लोग आपस में इस तरह के बयान जो है वो देते हैं लगातार देखिए पार्टी के अंदर डेमोक्रे की जो मर्यादा है जो लक्षमन रेखा है उसका कोई उलंगन जो है वो पार्टी के अंदर नहीं करता जिनकी आप बात करना चाहते हैं मेरा उनसे हरोज मिलना रहता है एक दूसरे प्रती जो सम्मान की भावना है उसको हम दरसाते रहते हैं और आधरिया मंत्री जी बहुत इम ओपीनियन होना डेमोक्रेसी के अंदर कोई बड़ी बात नहीं है मैं तो डेमोक्रेट आदमी हूं और इसलिए एक बहुत ही गरीब घर से आकर मैंने पार्टी में अपना स्थान बनाया है और परजातंतर के लिए जिया हूं और परजातंतर के लिए ही जियूंगा जो भी वियक्ति और जो है इस प्रकार की कोई ताना शायी की बात करने की बात करता है चैंव व कहीं भी है हॉस Samo I Hom machine में भी और और मैं इस परकार के व्यक्ति को लाइक नी करता कोई भी होच है जो जो है वो ताना शाही में विश्वास रखता हो ताना शाही में विश्वास रखता हो यह एक लोग जानना चाहते हैं आपके इलाके के ही लोग है वो जानना चाहते हैं कि पिंजोर में एक बड़ा सवाल ये भी है कि पिंजोर HMT के लिए आपने नई योजना लाकर उसका पुनरवास करने की गोश्चना की थी, वो शुरू हो चुका है, अभी उसकी लेंड जो है वो अक्वायर हुई है, और उसके ओपर हंडर्ड एकड के अंदर जो है, वो फल फ्रूट का जो खून पसीना बहाना पड़ता है, और HMT के पास इतनी लेंड पड़ी है, तो भारस सरकार आए, और वहाँ पर कोई डिफेंस एक्विटमेंट का कोई वहाँ पर कार खाना खोले, और रेलवे मंत्राले जो है, इस दिशा में संग्यान ले, पहले ही वहाँ पर मसील एंड ट अतलाल कटारिया जी, कल आपका बयान आया था कि इस बार लोकसभाद चुनाओं में, बीएसपी के कंडिडेट को आप तीन लाग से ज्यादा वोट से आराएंगे, आपने इस तरह का बयान दिया था, कि बीएसपी के कंडिडेट को तीन लाग, जबकि पिछले एलेक्शन म अब इस बार जो गठबंदन है कहीं उसको लेके इस तरह का बयान आपका, देखिए ऐसा है, वो किसी संधरम में आया था, उन्नीसो ठानवे के संधरम में, कि बीएसपी जो है, आज तक हमारे हर्याना प्रदेश में एक बार लोगसभा सीट जिती है, ठाइसो वोट से, अम उसके एक साल के बाद, जब 1999 में, पार्टी ने मुझे टिकट दिया, तो जो अमन कुमार नागरा जीता था, उस अमन कुमार नागरा को पौने तीन लाख वोटों से हरा कर, मैं में मेंबर पारलिमेंट बना था, और जीन्द के चुनाव में तो बीएसपी और इंडियन ने बीएसपी और इंडियन नेशनल लोगदल का जिक्राव ने किया कल, एक सवाल ये भी आ रहा है कि इंडिस्ट्रिल हब के रूप में जाना जाता हैं अमबाला को, स्वच्ता अभियान मोदी सरकार की और से चलाया गया भरपूर उसको समर्थन मी मिला लेकिन अमबाला उस ल दान मंत्री झीर नरेंदर मोदी जी के स्वच्ता ब्यान को ले रहा है, मैं खुद पांच छे बार अमबाला के रेलवे स्टेशन, बस, स्टैंड्स और पंच कुला के जो है अंदर स्वच्ता ब्यान को मैं खुद चला चुका हूँ और वहां की नगर निगम को इस परकार के equipment भी परदान कराए गए हैं कि जो स्वस्ता भियान के अंतरगत महतव पुरुन भूम का निभाएंगे और मेरा पंचकुला जो डिस्टिक है वो 100% जो है वो ओपन डैफिकेशन से जो है मुक्त हो चुका है अंबाला भी हो चुका है तो इस तीसा के अंदर हम पूरे प्रयतन कर रहे हैं और एक दम बहुत बहुत बहतरी नधंग से आदर्णिया प्रधान वंत्री जी के स्वस्ता भियान को हमने जो है लागू किया है एक सवाल हो रहा है वापिस फिर उसी बात पर आते है रतलाल कटारिया जी कि आपका मुकावला विपक्सिप पार्टियों से है वो रहेगा आप लेकिन भीतर की बात फिर से निकल के आती है आप आप जिनका मैं जिक्र बार बार कर रहा हूं एक बयान उनकी और से पिछले कि दूखती रग के उपर हाथ लगाएं तो मुसमें मैं क्या कर सकता हूं वह अगर कैंसर ओस्पिटल यह भारस सरकार ने मंजूर किया है तो उसके बारे में कहने तो पड़े गई कि भारस सरकार का है जब मैं पहले कह चुका हूं कि जहां आप इसारा कर रहे हैं वह बहुत ही कि बहतरीन एक सक्सेसफुल मिनिष्टर हैं इमानदारी की मूर्ती हैं आप और क्या क्माना चाहेंगे मेरे से और वह भी मैंने आपको साब बात कही है कि डेमोक्रेसी है डेमोक्रेसी में डिफरेंस ओपीनियन जो है वो चलता रहता है और उस सीट की भी आप बात करें मैं 40 हजार वोटों से जीता हूं मैं आपके लोकसवाचेतर में जो विदानसवाचेतर आते हैं उनके कुछ विदाइकों की मैं चाहता हूं कि कुछ प्रतिक्रियाएं आपको लेके आई हैं वो जड़ा सुनुआ ही जाए सुनुआ हो जी सालों से 2200 सालों से जब से यहां ग्रेजियों का भी राज था उसमें से डिमांड है शहर दो हिस्तों में बंटा हुआ था उनको एक करने के लिए अंडर पास जो मजूरी हुई है उसके अंदर सांसद मोद्या का बहुत बड़ा योगदान रहा है और विकास की अन्या यो जनाय जिनाय जो भी है उसके अंदर काफी सांसद मोदेना हमें सही होती है है उजिस परकार से लोकसभा के अदर उनकी परफॉर्मस रहत है उन से मैं पूरी तरह से सटिफाइड है कि मारे खित्र के जो संसर्थें जनता के संपर्ट में रहे हैं कारकर्ताओं के संपर्ट में रहे हैं। और MP LED का उन्होंने पूरा-पूरा सदफूपयोग अपने कारकर्ताओं से और सथानी हैं लोगों की बाढ़ के लिए ह − एक नरी सारी विदान सभा उनके नेतरतों में जीती है और बहुत ऐसे काम ने जो आसते कभी नहीं हूए जो हमारा पूरा आधर्ष है हम बहुत उनके नहीं काम हो है भोग जबनत्र स्काम चले है यही सबस्वर्ण काम है। पिरोद्धी नियुक्ति अधिन जबादी को कि भी उप्राइप बाती है। अबडूर्द करें उब है। जी, भी ने बहेतर बताया है, आपके काम काज को सिर्फ एक को चोड़ के फिर वही बात आती है। लेकिन रोडमेप आपका, आगे के लिए रोडमेप जरा आप बदाए अपने पार्लिमेंटी चेतर के लोगों को कि क्या आपके योजना ही और रहेंगी, क्या आप वादे करना चाहते अपने लोकसभा चेतर के लोगों से, देखिए रोडमेप मेरा यही है, कि मैं जब आज स 31 साल पहले छोटा मंत्री था हर्याना में तो मैं गुड़गामा भी आया करता था फ्रीदाबाद भी आया करता था तो मैं गुड़गाओं को उस समय देखा करता था कि पर एकड़ जमीन जो है मैं रेवन्यू मिनिश्टर था वो पंतारी पचास हजार प्रतियकर थी और आज यहां पर आप दरकस्वन से पूछिए कि आज डिवेल्मेंट ने किस तरह से गुड़गाओं को इंटरनेशनल मैप के उपर लाया है और किस तरह से वहां के किसानों में आम जंता के बीच में समरीती आई है मैं यह चाहता हूं कि दिल्ली को परदूसन से चुटकारा मिले जंसंक्या के बोज से चुटकारा मिले ऐसी द्रिष्टी में अंबाला ही आसपास के इस खेतर में एक ऐसी कि जो रेलेवे मंत्री हैं और यम परिष्ट भूमी है उनने बजट में भी बोलते हुए ऐसे जो पृट व माले जेह कि है उनके पिदा जी अंबाले से ही जो जाती है उसमें और नरेन गड़ जो रेलवे की आप परियोजना लेकर आये हैं इसमें 15 किलो मीटर का ही केवल मातर डिस्टेंस पड़ता है तो आप 1500 किलो मीटर के लिए जो है 1500 क्रोड रुपया क्यों खर्च करवाना चाहते हैं लेकिन यह जो योजनस मंजूर हुई है यह सो सो इकनोमिक बेस के ओपर शुरू हुई है मैंने तरक भी दिया है के काड़े आम वहां पड़ता है इंड़स्ट्रियल हब है ही माचल का तो आपका लेकिन लगातार गुड़गाओं के विकास की बात कर रहे हैं मैं यह जानना चाहरा हूं कि तेरा चुनाओ अंबाला में लोग सभा के और चैवार आपकी पार्टी भी वहां से चुनके आई है अब सांसद आपकी पार्टी से एक पर अमन कुमार नागरा और कॉंग्रेस चैवार नहीं लगातार आपके हिस्से में लोगों ने विश्वास जताया वोट दी उसके बावजूद आप उधारन अगर गुड़गाओं का देंगे तो यह न्याय तो नहीं कह सकते इसको लोगों के साथ उनकी भावनाओं के साथ की आपके उपर इतना भरोसा जताने के बावजूद आप उधारन अगर गुड़गाओं का दे रहे हैं देखिए मैं यह कहना चाहूंगा के बच्पन से ही जिन्न लेकिन उनको केवल तेरा दिन अटल जी की 96 वाली सरकार में मंत्री रहने का मौका मिला और तब से उन्होंने पूरी कोशिश की है आज वहां पर जो हर्याना प्रदेश का सारे का जो बी एसनल का ओफिस है जो डी आर्म का जो वो एक जो है संस्थान बना है और इसी तरह से पोश्ट मास्टर जर्नल का वहां पर जो स्थान बना है वो सारा आदर ने चौदरी सुरुजभान जी ने अपने समय के अंदर कराया था और अंबाले की पहचान बनाई थी हम भी उसके अंदर लगे हैं चाहे अब वो साल दस्वी और बार्वी के बोर्ड के रिजल्ट आए मैक्सिमम स्कूल अंबाला के ऐसे थे जहां परसंटेज पास बच्चों की दस से भी कम थी कि देखिए ऐसा है कि मैं जब हर्याना विधान सभा में था उन्नीस औस्तासी में आप मेरा भासन निकलवा कर देखें और उस समय भी हमारी सरकार थी चौधरी देविलाजी मुख्यमंत्री थे तब मैं सदन के अंदर कहा करता था कि अवल में तो गौव्म में कोई स्कूल नहीं है स्कूल तो माश्टर निया माश्टर तो टाट निया तो चाक निया तो इस तरह का महौल भई और मैं कहा करता था पंच मुखी माश्टर कि के दस मीं तक का स्कूल है और एक अध्यापक है तो वह बच्चों को फंतालीस मिनट तो पहली से लेकर चौती वाड़ों को काता है बोलो है बच्चों दो दूनी तीन है तो इस प्रकार का वहाँ पर जो सिख्षा का सारा काम चलता था तो वह जो धर्रा था वह चलते चलते उसने देश का बिड़ा गरक किया है और ये बात मेरे लिए बड़ी दुख की बात है क्यूंकि मैं तो दली समास से आता हू जाना चाहिए और जब मैं यूएनों के अंदर गया था तो उसके अंदर भी मेरा जो फोकस रहा है इस देश की जनता के लिए के जब तक हम GDP का 6% education और health के उपर खर्च नहीं करेंगे तब तक हम जो बहरत को एक महान राष्टर बनाने में लगे हुए हैं उसमें कहीं न कहीं कुछ कमी देखने को मिलेगी इसलिए मोधी सरकार जी ने जो financial inclusion के जो कदम उठाये हैं और उनकी जितनी भी flagship की ओजनाए हैं उन सब का दर और आधनिया जावेडगर जी ने अभी इस बारे में बहुत से लर्निंग प्रोसेस के बारे में बहुत से कदम उठाये हैं और अध्यापकों को ट्रेंड किया जा रहा है बच्चों के लिए सुहलता हैं जो है हमारी सरकार दे रही है और इसके अंदर जितना और कुछ करने को बनेगा तो हम उसके अंदर अवश करेंगे यह बहुत जरूरी है कि भारत को स्किल की दृष्टी से अच्छा बनाने में हमें रोल प्ले करना होगा अभी बात नौकरियों की चल रही है अभी नीती आयोग के सियों ने भी यह कहा था कित्राइक डिल्ली के मुख्यमंत्री तो अनभाला गू으्क के आए उन्होंने वहां के थ्तालों का स्वास्थनमंत्री भी वहां से आप शिक्षा भी बात कर ए जीडीपी का छेप फिसरी आप शिक्षा और हेल्थ वे देने की बात कर रहें उन्होंने तो असलियत दिखाई वहां हस्पतालों में और स्कूलों में घूमके देखिये मैं भी कमाल मानता हूं आपका केजरिवाद जी अमबाड़ा जाएं और वह हुमारी सरकार की वह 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 गौशालाओं में भी घूमके आए यह वह वह जो राजनीती जिस तरह से घटिया स्तरकी चल रही है गोवा के मुख्यमंत्री पारिकर जी काफी लंबे समय से बिमार है रहूल गांदी जी उनका हाल चाल पूछने के लिए चले जाते हैं हाल चाल पूछने के बाद बाहर जब मेडिया पे आते हैं तो कहते हैं जी रफेल के ओपर उन्हें ने मुझे बड़ी जान करी दी तो यह हाल के जिरिवाल का है यह तो ठूकों को और फैंकों की राजनिती के ऊपर चल रहे हैं बदनाम करने की दिरिष्टी से काम कर रहे हैं आले पले हैं नहीं कुछ कर रहे हैं उसकी मिसाल कहीं देखने को नहीं मिलेगी अभी पांच कॉर्परेशन के चुनाव हुए है भारत्य जंता पार्टी पांचों की पांचों कार्प्रेशन बढ़े भझा वहमस से जीती इतना ही नहीं यमना-नगर मेरी लोग सवा में कॉर्परेशन का चुनाव था मैं आपको और दर्सकों को ये बताना चाहूंगा कि वहां से हमने एक धोबी समाज के लड़के मदन चुहान को टिकट दी तो सब कहते थे कि कहा है बीजेबी साफ हो जाओगे आपने क्या डिसीजन किया 500 वोट वहां पर धो जब से हर्याना बना है हम कभी नहीं जीते अरब की बार जिस परकार से हैवीवेट आ गए थे चौधरी देवीलाल का पड़कोता आ गया सुर्जेवाडा आ गया तो सब कहते थे कि बीजेबी की लूटिया जरूर डूबेगी लेकिन हमने जिस परकार की परफॉर्मेंस दी है जिस परकार से आधरनिया मनुहरलाल जी ने अपने कार्यकाल में 54,000 लोगों को पक्की नोकरियां दी है मैं आपको बड़े दावे के साथ कह सकता हूं कि आने वड़े समय में सभी राजनितिक दलों की नानी याद दिला देंगे और जमाने जबत करा देंगे लेकिन लेक यह मैं यह कहना चाहता हूं कि जीत तो जीत ही है और बड़े सम्मान के साथ हम वहां पर जीते हैं और जिस केजरी वाल की आप बात कर रहे हैं उस केजरी वाल ने तो भी वह जो एक इंडियन नेशनल लोगदल से टूटके पार्टी खड़ी होई है उसको समर्तन दिया था पी ने भी उसी परिवार को समर्तन दिया था सब के हातों के तोत्ते उड़ गए और बीजेपी जीती है ने बात नोक्रियों की 54 नोक्रिया आप करें वादे तो जो है वो लाकों नोक्रियों के हुए ते कटारिया सब देखिए अभी और बात चीज चल रही है मैं अभी पि दिमाग के अंदर चल रही है तो आप आमारे पास अभी तो राज्यत सरकार के पास तो अभी काफी समय है और आप देखना कि जिस आंखडे की बात हम कर रहे हैं उस आंखडे तक हम पकी नोक्रियों में हरियाना को ले जाएंगे पार दरस्ता के साथ ले जाएंगे और ऐसे इसे बच्चों को नौकरी मिली है जो जीवन में कभी सोच भी नहीं सकते एक बार एक लड़का मेरे विधान सवाक्षेत्र का वो किसी के यहां मजदूरी करने के लिए पौद पाड़ने के लिए गया हुआ था जीरी में तो पुलिस का एक आदमी गया हाँ भई तेरी भरती ह हो गई है तो वह कहता है मेरा मिखौल क्यों उड़ा रहे हो मेरी ऐसी किसमत कहां के जो मेरी भरती हो जाए उसने का भई नहीं तुझे अभी मदूबन आज ही जोइन करना है और तभी सरपंच ने सौका नोट उसको दिया और वो लड़का वहां से अंबाड़े से मदूबन तो ऐसे ऐसे लोगों को रजकार मिला है अभी मैं जीड़ गया था ऐसे एक भाई बहन मिले कि हमारी को स्पार सीनी ठीं लेकिन हमारी नौकरी ज़ो है वो मेरीट के ऊपर लग गई है तो ठारा हजार लगी एक भी complaint नहीं सब merit के ओपर जो है online उठा लिए गए तो इस प्रकार का जब लोगों को रुजगार मिल रहा है तो हर्याना परदेश की जंता को ये लगने लगा है कि जब से हर्याना बना है तब से मनोर लाजी के रूम में एक ऐसा मुख्यमंत्री हर्याने की जंता को मिला है जो हर्याने का विकास करने में सक्सम है उनकी टीम जो है वो विकास करने के अंदर सक्सम है और उनके जो मंत्री मंडल के सहयोगी है चहे हो आदरनिया राम पलाज जी है चहे हो आदरनिया कैप्टन अभी मन्यू जी है अनिल विज्जी हैं और जितने भी मंत्री हैं वो सारे बहुत ही एक्सिलेंस तरीके से हर्याने की जंता की सेवा कर रहे हैं तीन राजों में हार के बाद नगर निकम चुनाओ हर्याना ने जीत के दिये बीजेपी को पांचो उसके बाद जीन विदान सभावी जीत के दिया उप चुनाओ अलांकि सोचल इंजिनिरिंग इस हिसाब से हुई थी कि इस बार समझ में निया रहा था कौन आगे है कौन होंगे वही जीन है जो हमने कभी आज तक जीती नहीं और मैं क्या कहूं मीडिया के सामने सारे उसमें बाद जाएगी एक बार तो एक परत्यास्ति ऐसा हमने खड़ा किया मजबूरी में उस समय जब कोई भारतिया जनता पार्टी का या जनसंग का टिकट लेने के अंदर भ इसी फ्रीदाबाद के अंदर इसी फ्रीदाबाद के अंदर सेक्टर 29 में जब मेरे उपर जो है सरकारी हमला हुआ और मुझे चोटें लगी और मैं आई सीउ में जो है दिल्ली के तीन तीन रहा तो उस समय उसके बाद मैंने ये नारा दिया था कि अपना ओका अपनी मरोड पिया पिया नहीं दिया फोड हम तो अपना घर अपने आप बसाएंगे अपने पैरों पे बीजे पी को खड़ा करेंगे और तब आदरिये चोटाला जी और उनके बच्चे सारे मेरा मुझाख उड़ाया करते थे कि टारिया पुरुन राजनीती करेगा मैंने आपूरुन लाख वोट से जीत के आया हूं लोकसभा के अंदर सब की हेंगडी निकल गई है हर्याना परदेश के अंदर कि तो बजड आ गिया विदानसभा में ज THE TV हुई क्या चाहते लोक सबाविदानसभा साथ होने थैर वज्य क्या है यह अपने वक्ति होने चाहिए मुख्यमंतरी कह रहे हैं वक्ति होने चाहिЭто straightforward देखिए ऐसा है निर्णे पार्टी करती है संग्ठन करता है और आधरिने मुख्यमंत्री जी फीट बैक देंगे पार्टी में लेकिन जिस परकार से ये बात चली है कि सारे देश की विधान सभाओं के चुनाव जो है लोक सभा के साथ होने चाहिए तो मैं तो इस बात में बसता है और अगर हाई कमांड इस बारे में कोई दिर्णे लेगी आधरने मुख्यमंत्री जी को इस प्रकार की कोई अपनी रिपोर्टिंग करेंगे तो हो जाने चाहिए चुनाव क्या लगता कडारिया जाब पूरा लेखा जो का आपने रखा आपने कामकाज का चार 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 साल में जो आपने काम किये लोग भरोसा करें आप मेरे पास से तो बच्पन से ही मेरे उपर भरोसा है क्योंकि क्योंकि आपने भविश्य की योजनाए ज्यादा बताई है ने वर्तमान की भी मैंने बहुत बताई हैं आपको मैंने इतनी तो योजनाए आपको बताई है अर देखिए दूसरा यह है के मेरी लोग सबोह में तो राम राज आ रहा नौ अमेले हैं एक लोग सब के नौ भारतिया जन्ता पार्टी के हैं आखिर वह तो भी दिन रात उन्होंने तो भी कहीं कहीं अजारों क्रोट रुपे के काम वो अपनी जो है विधान सभाउं में कीए हैं और हर्याने के स्पीकर चोधरी कमर पाल जी कहां करते हैं कि क्टारिया जी आपके तो नौ बेटे कमाने वड़े हैं आपना क्या चीनता है तो वह सारे के सारे लगे हुए हैं दिन रात हम बाड़े के विकास के लिए मैं अकेला थोड़ा हूं और आदरिया मोदी जी तो मेरे लोगसभा क्षेत्र में छे साल रहके आये हैं पंचकुला इसलिए विशेश किर्पा मेरे लोगसभा पर जो है आधनियमनहोरलाल जी की मोदी जी की रहती है क्योंके सब के हैडर क्वार्टर उस समय पंचकुला के अंदर ही थे सोफी सदी हाधरी लोगसभा में आपकी रही क्या माने लोग अब लोगों के बीच भी हाधरी रहेगी आगे भी देखिए मैं चैलिंज के साथ कहता हूं कि के रतनलाल कटारिया की फेस्बूक उठा के देख लो वही लोग हैं जो कमेंट करते हैं के कटारिया जी युग का आप 12 गंते जो हैं फेस्बूक पर ही रहते हैं अर्य फेस बूक पर रहता हूं जिन दस गवल 2009 में जाता हूं वहां पर क्या मैं टो एक समाथ बाते निकलाती है मैं तो रात ही आया हूँ इस तरह आज का संडे DR मैं लोकसभा के कही गान कर के आता लेकिन जहनता टीभी से मेरा वादा था कि मैं यहां पर आऊँ तो मेरा कल क्योंकर लोकसभा तो मेरा सारा दीन तो चला गया तो इस प्रकार से मीट गए परधान मंत्री जी की मीटिंगे निकलती है मैं विप भी हूं लोगसभा के अंदर वहां पर सारे मेंबर हमारे NDA के उपस्तित रहें मुझे पांच राज्यों का जिम्मे बनाया हुआ है कि सारे मेंबर पार्लिमें क्रोंट लोगसभा के अंदर रहें क्योंकि जब तक 55 MP वति एभ लोगसभा के अंदर बैटे नहीं होते तो तब-तड़ लोगसभा नहीं चलती तो कई बार ऐसे मोक्य आते हैं तो जैसे अब यह जो बिल पास किया गया था अभी लोगसभा के अंदर तो मेरे गन के जिन राज्यों को मैं देखता हूँ तो दो मेंबर पार्लिमेंट बिमार थे जर्नल खंडूरी जी और उस दिन होसियारी जी दोनों पुरों मुख्यमंत्री हैं वो भी बिमार पड़ गए आल इंडिया मेडिकल में चेले गए तो मेरी जुम्मेवारी थी कि मुझे जो लेजिसलेशन मिनिस्ट्र हैं उन्होंने कहा कि आपके दो लोग नहीं आये हैं इसलिए कुछ भी करें चैहावाईजाज का प्रयोग करें चैह किस तरह से करें उनको हाउस के अंदर लाना है तो फिर मुझे मेहनत तो करनी पड़ती है उसमें तो इस प्रकार से क कि मेरी लोग सभा से एक मेंबर पार्लिमेंट थे वो स्वरग में हैं मैं नरग में बैठा हूं आदर ने राम परकास जी चार बार एंपी रहे वो मेरा ख्याल चार सेकिंड के लिए भी अपनी लोग सभा की सीट से बीस साल में उठे नहीं कि और हमने तो रिकार्ड कायम किया है हमने सिर्फ अपने हलके की बाद नहीं की हमने सारे देश की बात की है अगर आप मैं ये मेरे पास हैं आप जंता को बताइए कि जिस तरह के क्वेस्चन मैंने लोग सभा के अंदर उठाए हैं वो केवल मेरी लोग सभा के नहीं है और वो सारे देश से समंदित हैं इंट नेशनल लेवल से समंदित हैं और महिलाओं से समंदित हैं जैसे महिलाओं के ओपर मैंने एक दिने क्वेस्चन पुछा लोग सभा में कि महिलाओं लोवर लेवल पे तो देखने को मिलती हैं लेकि डिरेक्टर की पोष्ट पर कितनी महिल जब तक हम महिलाओं को उच पदों के अपर नहीं पहुंच आएंगे तो तब तक हम कैसे भारत को एक महान बनाएंगे जबकि 50 पर सेंट जो है महीलाओं क्या है इसी तरह से पलके कहीं महिला सांश्वों ने मेरे साथ मुझाख में कहा कि कितार्या जी महीलाओं वड़े मुद काश्टों से समंदित बहुत से ऐसे मुद्धे मैंने लोकसभा के अंदर उठाए हैं और आज जो पग उठ रहे हैं यह जो फार्मर डिश्ट्रेस की बात है यह आज की नूठी यह पहले से उठ रही है और इसके बारे में 2014 से लगा था मैं फार्मर इंकम के लिए और आज जाके वो रिजल्ट आया है कि 6000 प्रती जो दो हैक्टेर से नीचे का जो किसान है उसको लाम मिलेगा इसी तरह से मजदूरों की बाते हम लोकसभा के अंदर उठाते थे तो किसी ने कहा है कि एक पत्थर की भी तकदीर बदल सक करती है शर्त यह है कि पत्थर को सलीके से समारा जाए हमारी पार्टी ने हमारा निर्मान किया हम अपनी पार्टी के लिए काम करते हैं और जो भी दाइतव संक्षन देता है उसको पूरा निभाते हैं और मैं तो पूरे जिम्मेवारी के साथ यह कहता हूं कि जिस आ देखि एक व्रिक्स पहले ही हिमालिया परवत की उंचाई पे खड़ा है जिसमें आप रहुल की डैनेश्टी को लगा सकते हैं और एक मेरे जैसा कार्या करता जम मैं विधायक बना स्थासी में मेरे घर का दरवाज्जा भी नहीं था वो जो होता है पल्लड सा लगा रख्या था एक तो ऐसी स्थिति में कंपीट करके दो तो तिन तिन बार लोग सभा और विधान सभाओं के चुनाव जीत के आना है और मेरी तो एक और खासियत है कि मेरा चुनाव लोग लड़ते हैं मेरा चुनाव पार्टी लड़ती है मैं तो बड़ी मुश्कल से वो जो नॉमिनेशन की फीस होती है ना वो मैं देता हूं वाकि सारा कुछ जंगता और पार्टी करती है उसके बावजूद एक ऐसा व्यक्ति जो नीचे से उठकर उपर आया है और वो सवा तीन लाख वोटों से जीत कर हिंदूस्तान की लोग सवा में पहुंचता है तो मैं तो यह सोचता हूं के तेरा तुझ को अरपन क्या लागे मेरा और जो मैंने सीखा है तंस मर्पित मन समर्पित और सोचता हूं के है मातरी भूमी तुझे क्या दूँ जो अनरजी बाकी बची है वो भी भारत मादा की सेवा में लगाएंगे ये मेरा वादा है जनता से निशित और भुलंट तरीक करें लेकिन चोदरी बिरेंदर सिंग कहें गए थे कि सिर्फ तीन लोगों की आवाज बुलंद है और मोदी जी भी इस बात को मानते हैं और वो तक गा नहीं सकते और गा के गए भी नहीं हम चाहते हैं कि आप कुछ ऐसा गा के दर्शकों तक बताएं कि लगे कि हाँ एक वेक् पाए तेख नहीं पाए ते आप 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 ने कहा है कि मुझे बाल्यकाल से ही गीत गाने का शौक है तो एक दिन तो मैं पार्लिमेट में बोलने लगा तो योसी जी स्पीकर थे मैंने का जी दो तीन लाइने तरन्नम में सना दूं कहने के टारिया तो सब का प्यारा है सना दे तो मैंने फिर मुगले आजम की तरज पर एक छोटी सी परोड़ी उस दिन बना के सनाई और मैंने कहा कि देश की जनता अटल जी के नजदीक आना चाहती है और जिस तरह से सड़कों का जाल और टेलीफून का जाल पहला है तो उसके ओपर मैंने कह कमल के फूल पर मोहर लगा कर हम भी देखेंगे जी हां हम भी देखेंगे अटल जी के जरा नजदीक आकर हम भी देखेंगे हां हम भी देखेंगे सुना है जब से अटल जी का जमान आया है सुना है जब से अटल जी का जमान आया है बिच्छा है गांगां में सडकों का जार और टेलीफोन लगाया है एल पी जी स्लेंडर आज गर पे लाकर हम भी देखेंगे अटल जी के जरान जिदिक आकर हम भी देखेंगे और एक लैन और लाश्ट में अभी जो मोदी जी की रैली हुई थी प्रधान मंत्री बनने से पहले हर्याना के रिवाडी में तो उसमें मैंने उस समय मोदी जी के लिए दो लेन ने बनाई थी आप कहूं तो में सनाओं दी बिल्कुल है तो उस समय मैंने बनाया था मोदी जी के लिए और भरस्टा चार सारे भारत के कनकन मैं आज समा आगया घोटाले बाजों का इलाज करन ने नरेंदर मोदी आगया रहे ना मोति नहरू का ना जवाहर नहरू का ना मोति नहरू का नजवाहर नहरू का एक साधारन मां या रहे विकास सुशासन के दमप दुनिया में नाम कमायर विकास सुशासन के दमप दुनिया में नाम कमायर अपनी ओजस्वी वानी से मो δी दुनिया के दिल पाuire खागय गोटाड़ बाजों का इलाज करन नरेंदर मुदी आया रहे भाइंध की के बहुत भूँत च्यांदार आवाज के मालिक है रतनलाल करीया जी H और आपका बहुत भूत धन्यवाद हम करते हैं आप जन्यक्रीय मंच पर पहुंच पर पहुचे क्जिए तमाम बातें आपने रखी हर पहलू पर बेबाकी से जवाब दिया हर सवाल का जवाब दिया बहुत-बहुत धन्यवाद रतनला कटारिया जी इंट्रनेशनल लेवल के लेवल के जो मैंने लोगसभा के अंदर उठाए हैं तो बहुत बहुत बहतरी नधंग से काम किया है जो एक सांसत का होता है धांक यू दन्यवाद दन्यवाद रतनला कटारिया जी बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत शुक्रिया और इस सत्र में आपने तमाम उन पहलों को छुए जिसकी दरकार आज-के वक्त में हैं मेरे आवाज सुन रहे हैं और इसके साथ साथ मैं गुजारिश करना चाहूंगा प्रदीप डबास जी से कि सांसत सहब को सम्मानित करें वो एक बहुत जोर्दा तालिया हो जाए रतनलाल कट्यारिया जी के लिए क्योंकि ना सिर्फ उन्होंने तमाम तथ्यों की बात की इसके कार भी है जो अपने संसदे शेत्र का ना सिर्फ विकास करें बलकि उन्हों मुद्दो खो संसद के अंदर उठाने का भी काम करें बहुत बहुत शुक्रिया आप पने वक्त निकालाओं जनिता raqtmeter Χिस्छ बने इसके समिटु clients के लिए डबाना नभूले बेलाइकन और सब सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल